परिचए नमस्कार दोस्तों अपने शरीर के समुचित विकास के लिए उर्जा पाने के लिए हम नियमित आहार ग्रहन करते हैं हम कह सकते हैं कि स्वस्थ भोजन हमारे शरीर को स्वस्थ बनाता है आईए हम जो आहार खाते हैं उसके बारे में और जाने आउ सीखें के आहार की जरूरत होती है क्या आप जानते हैं कि आहार में कई पोशक तत्व जैसे कार्भोहाइड्रेड्स, वसा, प्रोटीन, खनिज और विटमिन होते हैं हम आहार को तीन मुख्य भागों में बाट सकते हैं उर्जा देने वाले आहार दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि शरीर को विभिन कार्य करने के लिए उर्जा की जरूरत होती है हम मुख्यतह उर्जा देने वाले आहार से उर्जा प्राप्त करते हैं कार्बो हाइडरेट्स और वसा जैसे आहार हमें ततकाल उर्जा प्रदान करते हैं और इसी लिए इन्हें उर्जा प्रदान करने वाले पोशक तत्व कहते हैं शरीर निर्मान वाले आहार आहार हमारे शरीर के समुचित विकास में भी योगदान देते हैं अत्यधिक प्रोटीन वाले आहार को शरीर निर्माण वाले आहार कहते हैं सुरक्षा देने वाले आहार आईए सुरक्षा देने वाले आहार के बारे में जाने इस तरह के आहार हमें बीमारियों से बचाते हैं ये हमारे शरीर को रोग प्रतिरोधी बनाते हैं जो आहार हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करें उसे सुरक्षा प्रदान करने वाला आहार कहते हैं सुरक्षा देने वाले आहार में विटामिन और खनिज प्रचुर मात्रा में होता है जल दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आहार के अतरिक्त हमारे शरीर को प्रतिदिन पर्याप्त मात्रा में जल की भी जरूरत होती है आपने यह भी ध्यान दिया होगा कि बहुत से पेपदार्थों में जल मिला रहता है क्या आप जानते हैं कि यदि हम प्रतिदिन खासकर गर्मियों में पर्याप्त मात्रा में जल ना पिएं तो हम बीमार पढ़ सकते हैं इसलिए हमें प्रतिदिन चार से छे गिलास पानी जरूर पीना चाहिए अब हम अगले बिंदू पर आते हैं क्या आप जीवानों से भैभीत हैं? हम्, ये हर जगह हैं और आपको बीमार कर सकते हैं इसलिए हमें खुद को बीमारी से बचाने के लिए कुछ आसान उपायों को अपनाना चाहिए खाना खाने से पहले और बाद हाथों को साबुन से अच्छी तरह धोएं अपने नाखूनों को नियमित काटें कच्चे फल और सबजी को साफ पानी से धो कर खाएं ताजा पका भोजन खाएं और गंदे एवं बासी भोजन से परहेज करें आहार सुरक्षा और संग्रहन आईए आहार को खराब होने से बचाने के लिए किये जाने बाले आहार सुरक्षा और संग्रहन के बारे में जाने पानी को उबालने से इसके जीवान उमर जाते हैं रेफ्रिजरेटर में खाना जीवानों से सुरक्षित और ठंडा रहता है फलों और सब्जियों को पूरी तरह से धोए आहार को पन्नी, कपड़े या धकन से धका होना चाहिए हमने क्या चर्चा की? आहार कई पोशक्तत्वों जैसे कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, प्रोटीन, खनिज और विटमिन से बनता है आहार को तीन मुख्य भागों में बाटा जा सकता है उर्जा देने वाले आहार, शरीर निर्मान करने वाले आहार और सुरक्षा देने वाले आहार हमें प्रतदिन प्रचुर मात्रा में जलकी भी आवशक्ता होती है हमें आहार को जीवान मुक्त रखने के लिए उसे स्वच्चता पूर्वक रखना चाहिए झाले आहार हमें जलकी आहार